इस वीडियो में हम जानेंगे भारत के पहले पॉलिनेटर गार्डन की लोकेशन, Pollination और Pollinators होते क्या हैं, उनकी और इस पार्क की क्या इंपॉर्टेंस है, अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और उत्तराखंड की राज्य तितली और साथ में एक और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उत्तराखंड ही नहीं बल्कि पूरे भारत का पहला Pollinator Park यानी परागणकर्ता पार्क नैनीताल जिले के हल्द्वानी में रामपुर रोड पर स्थित एफआरआई में बनाया गया है, जिसे कुछ समय पहले शायद आपको पता हो बायोडायवर्सिटी पार्क भी बनाया गया था। तो इसी के अंदर ये नया Pollinator Park बना है जो कि चार एकड़ एरिया में फैला है। इसे बनने में लगभग एक साल का समय लगा और पिछले साल 29 दिसंबर को इसका उद्घाटन किया गया। अधिकतर प्लांट्स में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स यानी प्रजनन अंग होते हैं फूल, और फूलों में पाए जाने वाले परागकणों से, पॉलन ग्रेन से ही रिप्रोडक्शन होता है। लेकिन अलग-अलग पौधों में प्रजनन की अलग-अलग प्रक्रियाएं होती हैं, रिप्रोडक्शन अलग-अलग तरीके से होता है। इन्हीं में से एक प्रक्रिया का नाम है Pollination. Pollination होता है पॉलन ग्रेन्स का मेल पार्ट से फीमेल पार्ट तक पहुंचना। तो Pollination दो प्रकार के होते हैं, सेल्फ Pollination और क्रॉस Pollination. सेल्फ Pollination में एक ही फूल में दोनों पार्ट्स, मेल पार्ट स्टामिन और फीमेल पार्ट स्टिग्मा होता है। इनमें आसानी से आमतौर पर हवा से ही Pollination हो जाता है। इनके एग्जाम्पल हैं जैसे सरसों, टमाटर, गुलाब आदि के पौधे। लेकिन जो एकलिंगी पौधे होते हैं जिनमें मेल और फीमेल अलग-अलग होते हैं, उन्हें Pollination के लिए दूसरों की ज़रूरत पड़ती है जो परागकणों को मेल से फीमेल तक ले जा सकें। यही Pollination की प्रक्रिया में हेल्प करने वाले जीव कहलाते हैं Pollinators. और मुख्य Pollinators होते हैं मधुमक्खियाँ, Honey Bees, बटरफ्लाइज, कीट पतंगे, मॉथ, इंसेक्ट्स और छोटी बर्ड्स। लेकिन Pollination में सबसे ज़्यादा मदद करती हैं Honey Bees, मधुमक्खियाँ, क्योंकि उन्हें अपने खाने के अलावा शहद बनाने के लिए भी फूलों से रस लेना होता है। तो जब वो शहद बनाने के लिए एक फूल से दूसरे फूल रस इकट्ठा करने जाते रहती हैं तो उनके पैरों में, उनके शरीर में लगकर पॉलन ग्रेन्स भी उनके साथ इधर-उधर जाते हैं। इस तरह Pollination होता है। ऐसे एकलिंगीय पौधों की संख्या लाखों में है, जैसे इनमें पपीता, ककड़ी, खीरा, सेब, गोभी, तरबूज, कॉफ़ी समेत कई ऐसे फल, ऐसी सब्जियां, अनाज और फूलों की तो करीब 90% प्रजातियां आती हैं जिन्हें प्रजनन के लिए Pollinators की जरूरत पड़ती है। Pollinators का क्या इंपॉर्टेंस है, ये बात आप इस छोटे से एग्जाम्पल से समझ सकते हैं कि 100 मुख्य फसलें जो पूरे वर्ल्ड के लगभग 90% लोगों द्वारा खाई जाती हैं, उनमें से 70 को Pollinators की ज़रूरत पड़ती है। तो अगर केवल मधुमक्खियां ही हमारी दुनिया से विलुप्त हो जाएं तो हमारे फलों और सब्जी के स्टोर कुछ ऐसे दिखेंगे।
और चिंता की बात यह है कि मधुमक्खियों की संख्या कम होती जा रही है, क्योंकि लगातार बढ़ते पॉल्यूशन से, क्लाइमेट चेंज से और जो पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स हम यूज़ करते हैं उनसे मधुमक्खियों पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इसी के प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये पार्क बनाया गया है। यहाँ आपको Pollinators की लगभग 40 स्पीशीज़ देखने को मिलेंगी, जिसमें हनी बीज के अलावा बटरफ्लाइज हैं, बर्ड्स हैं, बीटल्स हैं, मॉथ्स यानी कि कीट पतंगे आदि हैं। यहाँ पे एंडेमिक स्पीशीज़ की मधुमक्खी Apis Cerena Indica भी है, जिसे हम Indian Honey Bee के नाम से जानते हैं। एंडेमिक स्पीशीज़ मतलब होता है ऐसी प्रजातियाँ जो केवल किसी विशेष स्थान में पाई जाती हैं। तो Indian Honey Bee या Apis Cerena Indica केवल साउथ एशिया रीजन में ही पाई जाती है। इसके अलावा यहाँ बहुत सारी तितलियों की प्रजातियाँ जैसे Jezebel, common immigrant, red pirate, the painted lady, peacock pansy आदि को रखा गया है। मैरीगोल्ड, जैस्मिन, हिबिस्कस और गुलाब के फूल और कई सारे सीजनल प्लांट्स और नेक्टर और होस्ट प्लांट्स भी लगाए गए हैं ताकि Pollinators को खाने पीने और रहने की दिक्कत ना हो। कीट पतंगों को अट्रैक्ट करने के लिए अल्ट्रावायलेट लाइट्स लगाई गई हैं। बर्ड्स और बटरफ्लाइज के लिए घोंसले बनाए गए हैं और उनके नहाने धोने के लिए आर्टिफिशियल वाटर बॉडीज़, तालाब भी पार्क में बनाए गए हैं। और इस पार्क और इसके आसपास के एरिया में भी पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स यानी कि कीटनाशकों के छिड़काव पर पूरी तरह से बैन लगा दिया गया है। तो कुल मिलाकर इस पार्क का उद्देश्य ये है कि आप Pollinators के इम्पोर्टेंस को समझें, वो किस तरह के एनवायरनमेंट में रहना पसंद करते हैं वो आपको पता चले। इस तरह यहाँ उनका संरक्षण भी किया जाए, लोगों को जागरूक भी किया जाए और लोग यहाँ घूमने आएँ, रिसर्च के लिए आएँ तो आसपास की लोकल इकोनॉमी को भी फ़ायदा हो। मधुमक्खियों की हनी बीज की स्टडी को कहते हैं एपियोलॉजी और मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर इंग्लिश में कहा जाता है। मधुमक्खियों और मधुमक्खी पालन का इंपॉर्टेंस समझते हुए उनको बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा स्वीट रिवॉल्यूशन, मीठी क्रांति और हनी मिशन भी वर्तमान में चलाया जा रहा है। बटरफ्लाइज की स्टडी को लेपिडोप्टेरोलॉजी कहा जाता है और उनके एक्सपर्ट्स कहलाते हैं लेपिडोप्टेरिस्ट। 29 दिसंबर 2020 को इस Pollinator Park का उद्घाटन फेमस नेचुरलिस्ट और लेपिडोप्टेरिस्ट Peter Smetacek ने किया। इनका भीमताल में अपना एक प्राइवेट कलेक्शन, एक बटरफ्लाई रिसर्च सेंटर भी है और ये कई बुक्स भी बटरफ्लाइज पर लिख चुके हैं। उत्तराखंड में तितलियों की लगभग 500 स्पीशीज पाई जाती हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा करीब 100 तो देहरादून के लच्छीवाला में ही मिल जाती हैं। इसलिए 2016 में लच्छीवाला में उत्तराखंड का पहला butterfly park Shivalik butterfly park खोला गया था। एक Butterfly Park नैनीताल के हिमालयन बॉटनिक गार्डन में भी है। उत्तराखंड की स्टेट बटरफ्लाई यानी राज्य तितली कॉमन बैंडेड पिकॉक या Common Peacock है। इसका साइंटिफिक नेम पैपिलियो बाइनर है। ये पहाड़ी क्षेत्रों में करीब 2100 मीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है और 1996 में इसे लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में मोस्ट वंडरफुल बटरफ्लाई का टाइटल दिया गया था। 2016 में जब Common Peacock को राज्य तितली घोषित किया गया, तब महाराष्ट्र के बाद उत्तराखंड स्टेट बटरफ्लाई डिक्लेयर करने वाला देश का दूसरा राज्य था।
पिछले साल जुलाई 2020 में पिथौरागढ़ जिले के डीडीहाट में 88 साल पहले का रिकॉर्ड तोड़ते हुए भारत की सबसे बड़ी तितली फीमेल गोल्डन बर्ड विंग देखी गई, जिसका विंग स्पैन एक सौ चौरानबे मिलीमीटर था। इससे पहले 1932 में सबसे बड़ी तितली साउदर्न बर्ड विंग खोजी गई थी और उसका विंग स्पैन 190 मिलीमीटर था। तो 88 साल बाद साउदर्न बर्ड विंग का रिकॉर्ड टूट गया और ये एक फीमेल गोल्डन बर्ड विंग ने तोड़ा है। Male golden bird wing size में कंपैरेटिवली छोटा होता है। तो ये थी हमारी वीडियो उत्तराखंड इन शॉर्ट्स। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching the video. Stay connected, stay blessed and be inspired.